Welcome to my channel R cars. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मेरी नई गाड़ी Maruti Suzuki Vitara Brezza 2020 LXI petrol के इंटीरियर के बारे में। और इस वीडियो से आपको बहुत ही अच्छी जानकारी गाड़ी के इंटीरियर के बारे में मिलने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही हम गाड़ी में एंटर करते हैं, मैं इस टाइम गाड़ी की पीछे की सीट पर बैठा हुआ हूँ। ये आप देख सकते हैं ड्राइवर सीट और को ड्राइवर सीट। यहाँ पर आप जो गाड़ी की सीट कवर का फैब्रिक है वो देख सकते हैं। गाड़ी की सीट एकदम ब्लैक कलर में है। थोड़ा यहाँ पे गाड़ी के सीट की डिज़ाइनिंग जो कि चारों सीट में कॉमन है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। प्लस गाड़ी का जो इंटीरियर है वो पूरा ब्लैक रखा गया है। हालांकि यहाँ पे डैशबोर्ड पे आप ये सिल्वर लाइनिंग या सिल्वर का काम कहीं-कहीं आप देख सकते हैं। अगर ये सिल्वर का काम और ज़्यादा होता LXI में तो और ज़्यादा गाड़ी और अच्छी नज़र आती। हालांकि आपको जो इसके और टॉप वेरिएंट है जैसे कि ZXI, वहाँ पर आपको दरवाजे में भी ऑल ब्लैक ना करके वहाँ पर आपको सिल्वर का काम जैसे डैशबोर्ड पे यहाँ पे दिया हुआ है वो भी आपको मिल जाता है। प्लस ये LXI में जो यहाँ पे आप अपर ग्लव बॉक्स देख रहे हैं ये अवेलेबल नहीं है, ये आपको VXI से मिलना शुरू होता है। जो नीचे का ग्लव बॉक्स है वो उसकी भी डेप्थ मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो पहले बात करते हैं गाड़ी के डैशबोर्ड के बारे में। गाड़ी का डैशबोर्ड आप देख पा रहे हैं, गाड़ी की हैजार्ड लाइट का बटन ऊपर दिया हुआ है। गाड़ी के एसी वेंट जिसके ऊपर थोड़ा सा क्रोम या सिल्वर फिनिश वहाँ पे दी हुई है। उसके नीचे गाड़ी का म्यूज़िक सिस्टम, गाड़ी का म्यूज़िक सिस्टम इनबिल्ट है, गाड़ी के साथ ही मारुति ने लगा के दिया है। इसमें आपको एफएम, यूएसबी, ऑक्स और इवन सीडी, डीवीडी प्लेयर भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। ये उसके कंट्रोल आप नीचे देख पा रहे हैं। गाड़ी में चार स्पीकर आते हैं और चार स्पीकर के साथ में मारुति ने यहाँ पर ट्वीटर की प्लेसमेंट भी दी है। हालांकि गाड़ी के साथ ट्वीटर नहीं आता, लेकिन ट्वीटर की प्लेसमेंट के लिए गाड़ी ने, कंपनी ने यहाँ पे जगह बना के दी है। तो म्यूज़िक सिस्टम के नीचे अब हम बात करते हैं गाड़ी के एसी कंट्रोल के बारे में। गाड़ी में मैनुअल एसी आता है LXI में, VXI से आपको गाड़ी में ऑटो एसी मिलना चालू हो जाता है। गाड़ी के एसी कंट्रोल के नीचे यहाँ पर आपको यूएसबी, ऑक्स और यहाँ पर 12 वोल्ट का पावर सॉकेट इसके यहाँ पर जगह दी हुई है, गाड़ी में ये लग के आता है। उसके नीचे अब हम बात करते हैं यहाँ पे गाड़ी में थोड़ी सी यहाँ पे आप मोबाइल वगैरह के लिए जगह दे सकते हैं। और अगर आप चाहें तो गाड़ी में आप आफ्टर मार्केट वायरलेस चार्जर भी अब आने लग गया, जो आप आफ्टर मार्केट अगर आप मारुति से चाहें तो वो भी आपको लगा के दे देगा और आपको आफ्टर मार्केट भी यहाँ पर आप वायरलेस चार्जिंग का पोर्ट भी यहाँ पे लगवा सकते हैं। अब हम देखते हैं गाड़ी का गियर नॉब। गाड़ी का गियर नॉब भी पूरा ब्लैक है और ये थोड़ा सा रबर सा देखने में लगता है, थोड़ा लेदर टच इसमें नहीं है गाड़ी का बेस वेरिएंट होने की वजह से। ये गाड़ी का गियर नॉब भी मैं चेंज कराऊंगा, इसको मैं सिल्वर या क्रोम फिनिश में मैं इसको गाड़ी का नॉब चेंज कराऊंगा। आप भी अगर ये गाड़ी लेते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि गियर नॉब देखने में थोड़ा सा अजीब लगता है, रबर सा ये फीलिंग इसमें दिखती है।
उसके बाद ये गाड़ी का हैंड ब्रेक, गाड़ी का हैंड ब्रेक यहाँ पे क्रोम टिप इसमें गाड़ी के हैंड ब्रेक में दी हुई है। यहाँ पर आपको दो ग्लास होल्डर की जगह यहाँ पे दी हुई है गाड़ी में। ये अच्छे खासे डीप है और भी ये थोड़ी सी साइड में आपको यहाँ जगह मिल जाती है। और पीछे आते हैं, गाड़ी के सीट बेल्ट लगाने के यहाँ पर ये स्विच दिए हैं दोनों। ये थोड़े से मुझे एकदम सीट से सटे हुए से लगे। गाड़ी की जब सीट बेल्ट लगाते हैं तो एकदम ये सीट से सटे हुए हैं। थोड़ा सा अगर ये और इस गैप को यूज़ किया जाता, थोड़ा सा ये सीट बेल्ट के नॉब इधर होते तो और मतलब थोड़ा सा लगता। थोड़ा सा लगाने में जब आप गाड़ी चला रहे हो तो थोड़ा उस टाइम पे लगाने पे ये थोड़े से एकदम गाड़ी से सटे हुए प्रतीत होते हैं। ये आते हैं गाड़ी का यहाँ पर भी जगह दी हुई है। इस जगह में हालांकि आप आफ्टर मार्केट यहाँ पे आप हैंड रेस्ट लगा सकते हैं और हैंड रेस्ट गाड़ी के वी एक्स आई वेरिएंट में भी नहीं आता, ये केवल गाड़ी के जेड एक्स आई वेरिएंट में अवेलेबल होता है। ये आप मारुति से भी आफ्टर मार्केट या आप एक यहाँ पर हैंड रेस्ट आप लगा सकते हैं और ये जगह आपको उस आर्म रेस्ट में आपको ये स्टोरेज का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। अब चलते हैं गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील की तरफ। गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे गाड़ी सुजुकी का लोगो क्रोम फिनिश में यहाँ पे दिया हुआ है। गाड़ी में दो एयरबैग आते हैं, एक आपको मिलता है ड्राइवर साइड जिसका आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एयरबैग, और एक को ड्राइवर साइड जिसका एयरबैग का यहाँ पे लिखा हुआ है। गाड़ी में ऊपर यहाँ पर कोई बीच में कोई लाइटिंग नहीं दी है, गाड़ी में केवल एक लाइटिंग है वो जो कि गाड़ी के मिड में आती है और ये लाइटिंग भी काफ़ी अच्छी खासी तेज़ है, तो ऐसा लगता नहीं कि ये लाइट जलाने के बाद आपको गाड़ी में अंधेरा लगता है। गाड़ी में ठीक ठाक रोशनी आपको इस लाइट जलाने से मिल जाती है। वी एक्स आई में आपको हालांकि यहाँ पर भी गाड़ी में लाइटिंग मिल जाती है और वहाँ पे सन ग्लास होल्डर भी मिल जाता है, लेकिन एल एक्स आई में ये चीज़ अवेलेबल नहीं है। ये गाड़ी के सन शेड इससे बचने के लिए, हालांकि ज़्यादा बड़े नहीं हैं लेकिन तब भी अपना काम ये ठीक से कर लेते हैं। गाड़ी में अंदर को ड्राइवर साइड में गाड़ी में हैंडल दिया हुआ है, ड्राइवर साइड में कोई हैंडल नहीं है और पीछे की साइड में गाड़ी में दोनों साइड पे हैंडल विद हुक दिया हुआ है। गाड़ी का पीछे का दरवाज़ा भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ऑल ब्लैक है, कोई सिल्वर या किसी भी क्रोम का कोई काम यहाँ पे नहीं किया गया है। अब बात करते हैं गाड़ी के कंसोल की तरफ। गाड़ी का कंसोल यहाँ पे एनालॉग है, यहाँ पर एक तरफ आरपीएम मीटर, दूसरी तरफ आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है। बीच में हालांकि थोड़ा सा यहाँ डिजिटल डिस्प्ले दिया है, इसमें आप गाड़ी का ट्रिप, गाड़ी का करंट एवरेज कितना चल रहा है, गाड़ी की वॉच की कितना टाइम हो रहा है और गाड़ी की रेंज वगैरह का डिस्प्ले आपको यहाँ से मिल जाता है। और ये भी ठीक ठाक इसका इल्यूमिनेशन है, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, लेकिन रात में देखने में ये गाड़ी का जो इल्यूमिनेशन है वो वाइट यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पर गाड़ी के टॉप वेरिएंट की तरह एल एक्स आई में मल्टी लाइट इल्यूमिनेशन यहाँ पे नहीं है, केवल आपको वाइट बैक लाइट मिलेगी और रात में देखने में अच्छी लगती है।
गाड़ी में L X I base variant होने की वजह से कोई यहाँ पे कंट्रोल नहीं दिए हैं, वो गाड़ी के वी एक्स आई से आपको मिलने चालू हो जाएंगे। ये गाड़ी का वाइपर के लिए कंट्रोल और इस तरफ गाड़ी की लाइट के लिए कंट्रोल। गाड़ी में कोई डी आर एल नहीं है। अगर आपको ये कोई डीलर बोले कि जी गाड़ी में डी आर एल आता है, तो गाड़ी में कोई डी आर एल नहीं है। गाड़ी में जो पार्किंग लाइट है वो आपको एल ई डी में दी हुई है और अगर आप उसको ऑन करके गाड़ी चलाते हैं तो वो एज अ डी आर एल लगते हैं। वो भी पूरी लाइट पे वो नहीं है, वो केवल आपको आधी लाइट ही वो मिलेगी। वो मैं आपको एक अलग वीडियो में आपको दिखा दूंगा गाड़ी की लाइटिंग के बारे में। गाड़ी की लाइटिंग अच्छी है। LXI variant से ही आपको गाड़ी में प्रोजेक्टर हेडलैम्प यहाँ देखने में मिल जाते हैं और गाड़ी की रियल लाइट भी दोनों एलईडी हैं। तो लाइटिंग के मामले में बेस वेरिएंट में भी अच्छा काम किया गया है। VXI में आपको DRL मिल जाता है और उसमें गाड़ी में एलईडी प्रोजेक्टर आपको VXI में मिल जाते हैं। LXI base variant में आपको हेलोजन में प्रोजेक्टर मिलते हैं और लो बीम पे और हाई बीम पे आपको रिफ्लेक्टर मिलता है और गाड़ी की जो पार्किंग लाइट है वो एलईडी है। गाड़ी के पैडल, एक्सीलेटर, ब्रेक वगैरह के लिए और ये गाड़ी के पावर विंडो के लिए यहाँ पे कंट्रोल ड्राइवर साइड पे आपको दिए हैं। चारों पावर विंडो यहाँ पर आपको मिलती है बेस वेरिएंट होने के बावजूद। प्लस यहाँ पर आप देख पा रहे हैं गाड़ी का जो बाहर का ORVM है वो इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, तो ये भी बेस वेरिएंट होने की वजह से एक अच्छी चीज़ यहाँ पे दी हुई है। दोस्तों VITARA BREZZA का बेस वेरिएंट भी काफ़ी फीचर आपको ऑफर करता है। जो सारे बेसिक फीचर हैं वो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। VXI में आपको गाड़ी में पुश स्टार्ट स्टॉप मिल जाता है। हालांकि LXI में आपको ये वेरिएंट नहीं मिलता। LXI में आपको मैनुअल AC मिलता है, VXI से आपको ऑटो AC मिलना चालू हो जाता है। ये कुछ गाड़ी में और फीचर हैं, लेकिन LXI एक वैल्यू फॉर मनी गाड़ी मुझको लगी, इसलिए मैंने VXI की जगह, जो कि LXI से अराउंड एक लाख रुपए महंगी है, इसलिए मैंने LXI को चूज़ किया। गाड़ी का जो ग्लव बॉक्स है, मैं आपकी इसकी डेप्थ आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए गाड़ी का ये सिंगल ग्लव बॉक्स है, इसकी डेप्थ आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एक ठीक ठाक डेप्थ है। मैं ये नहीं कहूँ कि बहुत बड़ा है, लेकिन ठीक ठाक है। गाड़ी के दरवाजे में आपको बॉटल होल्डर, चारों दरवाज़ों में आपको बॉटल होल्डर मिलता है। आगे के दरवाजे में आपको बॉटल होल्डर के साथ साथ आपको ये थोड़ी सी जगह भी यहाँ पर आपको मिल जाती है। पीछे के दरवाजे में ये जगह नहीं है, वहाँ पर केवल बॉटल होल्डर है। गाड़ी का पावर विंडो का कंट्रोल, गाड़ी का दरवाज़ा गेट खोलने के लिए यहाँ पर कंट्रोल। ये क्रोम में होते तो और अच्छे लगते। क्रोम हालांकि VXI में भी अवेलेबल नहीं है, वो केवल आपको टॉप वेरिएंट ZXI में आपको मिलता है। क्रोम का हल्का सा काम यहाँ गाड़ी के एसी वेंट में यहाँ दिया हुआ है। यहाँ पर एसी वेंट भी काफ़ी अच्छे हैं, गाड़ी का एसी भी अच्छा है। ये गाड़ी का जो सिस्टम है काफ़ी अच्छे, इसकी एर्गोनॉमिक्स बहुत ही अच्छे से आप ड्राइवर बैठे बैठे गाड़ी चलाते हुए भी इसको कंट्रोल कर सकता है।
और गाड़ी का स्टेयरिंग ये टिल्ट एडजस्टेबल है, ये देखिए इसका कंट्रोल ये यहाँ पर आपको ये नॉब दिया हुआ है। प्लस गाड़ी की जो डिक्की है, गाड़ी की डिक्की खोलने का कंट्रोल आपको ड्राइवर साइड पे नहीं है। यहाँ पर ड्राइवर साइड में आपको केवल गाड़ी का जो पेट्रोल टैंक है वो खोलने का कंट्रोल है और जो गाड़ी का बोनट है वो खोलने का कंट्रोल है। गाड़ी की डिक्की खोलने के लिए जो पावर बटन है वो गाड़ी की डिक्की में ही जो यहाँ पर क्रोम में VITARA BREZZA लिखा होता है उसी के नीचे दिया हुआ है। ये गाड़ी का एक बार फिर से डिजिटल कंट्रोल आप यहाँ पे देख सकते हैं। इल्यूमिनेशन ठीक ठाक है, दिन में और रात में भी कोई आपको कोई दिक्कत नहीं होती, अच्छी खासी बैकलाइट इसको लगती है। और कहते हैं कि गाड़ी का इंटीरियर पुराना हो गया, लेकिन आपको गाड़ी में बैठने के बाद ऐसा कुछ महसूस नहीं होता। गाड़ी में बैठने के बाद आपको एक अच्छा खासा स्पेस ये ऑफ़र करती है। और इंटीरियर की बात करें तो ज़ेड एक्स आई जो इसका टॉप वेरिएंट है उसमें आपको टच स्क्रीन मिल जाती है, वो नीचे एल एक्स आई और वी एक्स आई में अवेलेबल नहीं है, लेकिन वो भी आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। गाड़ी में और इसकी बात करें तो गाड़ी में आपको कैमरा नहीं मिलता है, रियर कैमरा नहीं मिलता, हालांकि रियर पार्किंग सेंसर आपको मिल जाते हैं। अगर आप गाड़ी में टच स्क्रीन इंस्टॉल करवाते हैं तो गाड़ी में कैमरा भी आप ज़रूर इंस्टॉल कराएं, जिसके कन तो जब आप गाड़ी पीछे लेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके टच स्क्रीन पर शो हो जाएगी। तो दोस्तों ये था गाड़ी का एक इंटीरियर का ओवरव्यू। गाड़ी की बाकी वीडियोस, गाड़ी के एक्सटीरियर और जो गाड़ी के और भी फीचर हैं उसके लिए मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना के दूंगा। आ, मुझे लगता है कि मैंने काफ़ी जानकारी आपको LXI variant Maruti Suzuki Vitara Brezza के बारे में दे दी है। और ये गाड़ी ये, मुझे अराउंड छः लाख रुपए की पड़ी मेरी पुरानी गाड़ी देने के बाद, जो वैगन are, जिसके लिए भी मैंने एक अलग वीडियो बनाई थी उसका लॉन्ग टर्म रिव्यू, और गाड़ी के कोटेशन के बारे में भी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, वो भी आप ज़रूर देखिए। इससे भी आपको जब आप गाड़ी लेने जाएंगे तो डीलर से आप कैसे सौदेबाजी करनी है, कैसे आप कम से कम पैसे में डीलर से एक अच्छी आप वैल्यू गाड़ी की कम से कम प्राइस में आप एक अच्छी गाड़ी आप ले सकते हैं, उसके बारे में भी आपको काफ़ी जानकारी वहाँ से मिल जाएगी। तो दोस्तों thank you. मेरे चैनल are cars को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और स्टे हैप्पी।